पिछले साल की तरह इस बार भी मलेशिया टुरिजम ने 14 से 26 अगज 2023 तक भारत में लगातार दूसरे रोडशो की शुरुआत की है अमरुसर शहर से शुरु होने वाला यह रोडशो बाद में लखनो, नागपुर, पुने, गुवा और कोचिंग जैसे छद वितिय शेनी के शहरों में होगा ऐसी जानकारी आज जित पत्रपरिशक के दोरान आईज़ों को द्वारा दी गए परियतन, कला और संस्कृती उपमंत्री वाई बितुआन, खैरूल, फिर्दोस, अगपर खान के नेतुत्व में होने वाली इस रोडशो में पैतालिस्तानी संगट्नों ने भाग लेने की इच्छा जाहर की है जिसमें होटल और रिसोर्ट, ट्रावल एचेंट, परियतन, उत्पाद मालिक, विजा सलाकार, मलिशिया स्थेट, एयरलाइन्स और राच्य परियतन बोर्डों की प्रतिनिदी शामिल है 3 जनवरी से 7 फरवरी 2030 तक, भारत के पाच प्रमुक शहरों में अपने पहले सफल रोडशो के साथ-साथ, हाली में South Asia Travel and Tourism Exchange 2030 और उदाइपूर में ट्रावल वेडिंग शो में अपनी भागीदारी के पाथ, टूरिसम मलिशिया का लक्ष है इस दूसरी श्रुंकला के मादम से देश में अपने प्रचार प्रया सुका और विस्ता कना. कर दो और दो दो में अपना ख्रचार अपने इंपना व्रचार वि फित्म लजब खाद स्था दो थित्म एेत्म घ। और पाह dest키 राव है कि अपने दूसरी खा भीद। छी सoléकोन कर दोरिपला थारे जले झाती है उले once Sबनली मुटरा जले क्तली सक्रेवास, रसक्र сестрाठरी है on arrival, it's actually limited to certain kind of situation right, because at the moment we don't have visa no arrival for India, no, you need to have E visa but we have visa no arrival certain condition something like if you have Singapore or Thailand visa I mean ASEAN the neighboring country that we have that we have land border then yes 30 चन्वरी से 7 फर्वरी 2030 तक हुए भारत की पाच प्रमोग शहरों में अपने पहले सफल रोडशो उदरपुर में साथ इशिया ट्रावल और टुरिजम एक्षेंज 2030 और ट्रावल वेडिंग शो में अपनी भागितारी की बाद मलिशिया टुरिजम का लक्ष इस दूसरी श्टुंकला के माध्यम से देश में अपने प्रचार प्रयासों का और विस्तार करना कैमरा परसं राजकुमार मोहुड के साथ शितिजा देश मुक की रिपोर्ट